हेलो एवरीवन, जय सियाराम, राधे राधे। और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि सकट चौथ व्रत या तिल कुटनी के व्रत में हमें क्या-क्या सामग्री चाहिएगी, व्रत कैसे कर सकते हैं, व्रत के नियम क्या होते हैं, पूजा विधि क्या रहेगी, उन सभी की वीडियोस चैनल पे आ चुकी है, उन्हें भी ज़रूर चेक करिएगा। लिंक सभी का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको चौकी चाहिएगी और आसन चाहिएगा भगवान की चौकी लगाने के लिए। उसके बाद देखिए, पूजा के लिए आप चाहें तो खाली गणपति भगवान को भी ले सकते हैं, उनकी मूर्ति या फोटो, या शिव परिवार की भी पूजा आप कर सकते हैं, क्योंकि ये व्रत जो है ना सभी माताएं अपनी संतान के लिए करती हैं, इसीलिए आज के दिन माता पार्वती और गणपति भगवान दोनों की पूजा भी की जाती है। तो आप चाहें तो गणपति भगवान की मूर्ति ले लें, चाहें तो माता पार्वती संग भी ले सकते हैं। साथ ही में देखिए, तिलक के लिए हमें चाहिएगा चंदन, साथ में आप रोली ले लीजिएगा, अक्षत चाहिएगा यानी कि चावल, और आपके जो चावल हैं वो टूटे हुए नहीं होने चाहिए, तो यहाँ हमने अक्षत ले लिए हैं। हम यहाँ पे ये ले लेंगे मोली यानी कि कलावा, अपने हमें लोटे वगैरह पे भी बांधना होता है। उसी के साथ साथ देखिए, आज के दिन तिल का विशेष रूप से महत्व होता है, तो आज के दिन भोग में भी तिल से बनी मिठाई या तिल का भोग लगाया जाता है, और कथा सुनने के लिए भी हमें तिल चाहिए होते हैं। तो आप कथा सुनने के लिए तो कच्चे तिल लेंगे, बिना भुने हुए, जो चटके हुए नहीं होने चाहिए, तो हमने वो ले लिए हैं। साथ ही में देखिए हम ले लेंगे जनेऊ, तो आप इस तरह से जनेऊ ले लें, नहीं तो आप कलावे से भी भगवान को जनेऊ बना के पहना सकते हैं। जोत ले लेंगे, आप चाहें तो तिल के तेल की ले सकते हैं या देसी घी की भी ले सकते हैं। साथ ही में हम धूप दिखाने के लिए यहाँ पे धूप ले लेंगे। और आज के दिन जैसा कि मैंने आपको बताया, तिल का ही भोग लगाया जाता है और तिल चटकाए जाते हैं ताकि बच्चों के कष्ट कटें, यानी कि उनकी समस्याएं कम हो। तो देखिए ये तिल हैं, भून के इसमें बूरा मिलाया हुआ है। देखिए भुने हुए तिल तो हम भोग के लिए लेंगे, लेकिन आप ये याद रखिएगा कि जिन तिलों से आप कहानी सुनेंगे यानी कि कथा सुनेंगे वो कच्चे ही होने चाहिए। तो आप कच्चे तिल लेंगे कथा सुनने के लिए, और भुने हुए तिल या तो आप भून के इस तरह से बना लें, बूरा या गुड़ मिला के कुछ कसार सा उसका ले सकते हैं भोग लगाने के लिए, या तिल से बनी हुई कोई मिठाई ले सकते हैं, या अगर आप चाहें तो मार्केट से बनी हुई कोई और भी मिठाई वगैरह आप ले सकते हैं, लेकिन कहानी सुनने के लिए आप कच्चे ही तिल लें। साथ ही में देखिए आप कुछ भी सीजनल फ्रूट ले सकते हैं, फल वगैरह ले लें, दो फल ले लें, पांच फल ले लें। तो देखिए बढ़ाने को तो आप कितना भी चीज़ें बढ़ा सकते हैं, लेकिन जो बेसिक चीज़ें चाहिए मैं आपको वही दिखा रही हूँ यहाँ पे। साथ ही में हम पूजा के लिए कुछ फूल ले लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे लाल गुलाब का फूल ले लिया है, सफ़ेद फूल ले लिए हैं, कुछ गेंदे के फूल ले लिए हैं। तो आपको भी जो फूल आसानी से मिले आप वो ले लें। भगवान गणपति को विशेष रूप से लाल रंग के फूल पसंद होते हैं, गुड़हल का और गुलाब का, और साथ ही में दूर्वा विशेष रूप से चढ़ाई जाती है भगवान गणपति को। तो अगर आपको मिल जाए, हो सके तो आप दूर्वा भी ज़रूर से ले लें।
साथ ही में हमें चाहिएगा एक लोटा जल कथा सुनने के लिए। तो देखिए, एक लोटा जल तो हम सुबह जब कथा सुनेंगे पूजा वगैरह करके तब हम सूर्य भगवान को अर्घ देंगे, और एक लोटा जल हमें चाहिए होता है शाम को जब हम चंद्रमा को अर्घ देते हैं उसके लिए। उसी के साथ साथ हम कुछ दक्षिणा रख लेंगे पूजा में चढ़ाने के लिए, और बायने में निकालने के लिए आप या तो साड़ी ले लें इस तरह से, या फिर आप चाहें तो सूट ले सकते हैं। जिन्हें भी आप बायने का निकाल के देंगे आप देख लीजिएगा वो सूट पहनते हैं साड़ी, तो आप वो ले लीजिएगा, क्योंकि जो भी जो खुश होकर पहने वही देना चाहिए। उसी के ऊपर आप कुछ सुहाग का सामान ज़रूर से रखें। आप अपने हिसाब से पांच चीज़ें रख सकते हैं, सात चीज़ें रख सकते हैं, नहीं तो केवल आप एक बिंदी का पत्ता भी रख सकते हैं। सुहाग का सामान तो देखिए वैसे भी बहुत अच्छा रहता है दान करना, तो आप अपने हिसाब से दो चीज़, पांच चीज़, सात चीज़ कुछ भी रख लें। हाँ, साथ में आप दक्षिणा ज़रूर रखें बायने में निकालने के लिए। तो दक्षिणा हमें दो जगह चाहिए होगी, एक तो थोड़ी सी हमें पूजा में चढ़ाने के लिए चाहिए और एक अलग चाहिए हमें जो हम बायने में निकाल के अपनी सासू को, नंद को या किसी को भी देंगे। तो देखिए, ये वो कुल सामग्री है जो हमें सकट चौथ, तिल चौथ, माघी चौथ या संकष्टी चतुर्थी, अलग अलग नाम है लेकिन व्रत सेम ही है, उस दिन चाहिएगी पूजन के लिए। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। लाइक ज़रूर कीजिएगा, और भी आपको सकट चौथ, तिल चौथ से रिलेटेड सभी वीडियोस चैनल पे मिल जाएंगी, उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और कमेंट बॉक्स में अपनी हाजिरी ज़रूर से लगाइएगा। जय सिया राम, राधे राधे।